गूड मॉर्निंग चिल्डेन आज हम फर्स्ट प्रियोडिक टेस्ट के लिए रिवीजन कर बार हैं और इस रिवीजन कोशन को तो करना ही है बाकि इसी पैटर्न पर पेज नमर वन से लेके थर्टी तक रिवीजन करना है जैसे फर्स्ट में है fill in the blanks the smallest two digit number is यानि smallest two digit number लिखना है smallest digit बच्चों 1 से लेके 8 तक 1,0 हुआ 2,3,4,5,6,7,8 होता है लेकिन largest number केवल 9 होता है तो इसमें the smallest two digit number सबसे आसानी तरह से हम समझ सकते हैं smallest two है तो सबसे पहले हम one लिख देंगे अब one के बाद अगर हम zero लिखते हैं smallest number है इसलिए यहाँ पर ten होता है zero के बदले में अगर one लिखते हैं तो यह eleven होता तो इससे बड़ा हो जाता हमको क्या लिखना है smallest two digit number इसलिए हम one zero ही लिखेंगे यहाँ है smallest three digit number smallest three digit number हम क्या लिखेंगे one लिखेंगे फिर हम double zero पेठा देंगे अगर हम one के बदला zero ही लिखते तो फिर यह पर कोई number नहीं हो पाता हो zero zero हो जाता इसलिए हमको first digit में one लिखना पड़ता है उसके पात जितना digit है उतना zero बैठाएंगे अब यहाँ पर देखो the largest two digit number largest में कुछ नहीं करना है जितना number दिया हुआ रहेगा largest का उतना हम nine बैठा देते हैं दो है तो दो ठो nine ठीक है और यहाँ है the largest four digit number तो यहाँ पर क्या होगा चार ठो नौ नाइन लिख लेंगे तेन और यह चार तो यह हमारा क्या हो जाएगा four largest digit number इसी तरह से अगर तीन है largest तो तीन ठो nine लिखेंगे one largest number है तो one लिखेंगे उसी तरह से smallest में four है तो one पर triple zero हो जाएगा अब second question में है हमको expanded करना है यानि भी star से लिखना है जैसे यहाँ 834 है तो 800 होगा 830 plus 4 834 तब यहाँ पर क्या है 8 है 8 के बाद एक दो दो digit है इसलिए double zero यानि 800 हो गया फिर 3 लिखे 3 के बाद 1 है digit तो यानि की एक 0 यह 30 हो गया अब फिर यहाँ पर 4 है तो हम 4 लिख सकते है यह expanded form होता है इसके हलावा हम इसको भी हम कर सकते है जैसे यहाँ पर दिखा देते हैं जैसे 8 into 100 plus 3 into 10 plus यह 4 into 1 हो जाएगा तो यह क्या हो जाएगा 800 यह 30 यह 4 लेकिन हमको simple way में बनाना है यह वला नहीं बनाना है जैसे यहाँ पर 800 plus 30 plus 4 लिख देना है उसी तरह से अगर 1000 का दिया हुआ है यहाँ पर देखो 7,00 7 है यहाँ हम लिखेंगे 7,000 यहाँ 100 प्लेस में नहीं है तो इसके बदले हम 0 लिख देंगे फिर 10 में भी नहीं है तो इसमें भी 0 लिख देंगे और उसके बाद 7 है तो 7 हम लिख देते हैं तो इस तरह से यह expanded form को करना है और सारा question हम देंगे लेकिन आज जो है तुम लोग इसको बढ़ियां से homework में भी और समझ के बना लेना है ठीक है? Okay and thank you